आगरा में सर्वाधिक लोकप्रिय चैनल सी न्यूज़ के ऐप को आज ही गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें।
लगभग तीन महीने से स्थगित चल रही मुंबई फ्लाइट बुधवार को अपने पूर्व निर्धारित समय पर आगरा के खेरिया हवाई अड्डे पर पहुँची। इसमें मुंबई से छप्पन यात्री आगरा आए, छिहत्तर यात्री आगरा से मुंबई गए। वहीं अहमदाबाद फ्लाइट से 40 यात्री आए और पैंसठ यात्री आगरा से अहमदाबाद गए।
बुधवार दोपहर बारह बजकर पचपन मिनट पर ये फ्लाइट खेरिया हवाई अड्डे पर पहुँची। आधा घंटे यानी दोपहर एक बजकर पच्चीस मिनट पर ये फ्लाइट मुंबई के लिए रवाना हो गई। उधर अहमदाबाद से फ्लाइट सुबह दस बजकर दस मिनट पर आगरा के खेरिया एयरपोर्ट पहुँची थी और सुबह दस बजकर बीस मिनट पर अहमदाबाद के लिए लौट गई। दोनों ही फ्लाइटों में आगरा आने वालों से ज़्यादा यहाँ से मुंबई और अहमदाबाद जाने वाले यात्री रहे। मार्च के आखिर में मुंबई के साथ ही अहमदाबाद, बेंगलुरु और भोपाल के लिए इंडिगो एयरलाइंस ने अपनी हवाई सेवाएँ शुरू की थीं। इस बीच कोरोना की दूसरी लहर ने दस्तक दे दी। तेजी से फैलते संक्रमण के बीच मुंबई, अहमदाबाद और भोपाल फ्लाइट स्थगित करनी पड़ी थी। इनमें से अहमदाबाद फ्लाइट गत 19 जुलाई से शुरू हो चुकी है। मुंबई फ्लाइट 21 यानी बुधवार से शुरू की गई। भोपाल फ्लाइट के भी जल्द शुरू होने की संभावना है। खेरिया हवाई अड्डे के निदेशक के अनुसार इंडिगो एयरलाइंस ने लखनऊ के लिए भी फ्लाइट के लिए शेड्यूल बुक कर रखा है, लेकिन आधिकारिक तौर पर फ्लाइट की अभी घोषणा नहीं की गई है। लेकिन संभावना जताई जा रही है कि कंपनी द्वारा निकट भविष्य में लखनऊ के लिए भी फ्लाइट शुरू की जाएगी। Vijay Baghel, Sea News, Agra.